bysell signal software में आप सबीका फिर से स्वागत करते हैं आज जम एनालिसिस करेगे आज का software के अंदर कौन सा trade दिया था और software किस तरह से काम करता है, किस तरह से hold करवाता है और किस तरह से आपको exit करवाता है उसके बारे में बात करेगे कोई भी software हो आपको main बात होना चाहिए कि signal अगर आपको सही मिले और सही time पर आपको entry मिले और सही time पर आपका exit level हो और कितना hold करना चाहिए वो main बात है क्योंकि जब भी लंबी rally मिलती है तब आप catch up नहीं कर पाते है थोड़ा छोटा सा target आपको दिया जाता है पर यहाँ पर एसा नहीं होता है यहाँ पर जब तक rally खतम नहीं होती है तब तक software आपको continue hold करवाएगा और ए system आपको कहीं दुसरे software के अंदर नहीं मिलने वाली है अब पुरे YouTube में आप check कर सकते हैं तो आईए देखते है रिलाइस का chart आपके सामने लगा हुआ है यहाँ पर एक buy signal generate हुआ है और पका trade है उसका reason में आपको बता देता हूँ कि यहाँ buy के पहले एक उपर की side का blue arrow लगा था इसलिए यह buy signal perfect trade था confirm trade था और इसमें हमें trade करना था तो कोई भी signal generate होने से पहले यहाँ उपर की side का arrow होना चाहिए अब आगे जाएकर software ने यहाँ पर आपको inform किया था कि continue रहेगा don't worry hold your position market is up तो continue रखना है आपको यहाँ confidence दिया कि अभी भी market खतम नहीं हुआ है रेली खतम नहीं हुई है उपर ही जाने वाला है थोड़ा आगे गया फिर से software ने आपको inform किया कि अभी भी यह ओर उपर जाने वाला है तो आपका होसना ओर बढ़ जाता है और आप continue रख पाते हैं यह ओपर जाने वाला होता है तब तक आपको यह बोलता रहेगा continue hold आपको इसमें continue hold रखना है वेसी तरह में एक selling का holding का मैं आपको example दे देता हूँ जैसे की tvs motor का chart आपके सामने लग गया यहाँ पर देखिए sale signal बना है और sale signal के पहले मीचे की side का confirmation arrow होना चाहिए अगर यह नई है तो यहाँ पर हम sale के अंदर काम नहीं करेगे अगर यह है तो इसका मतलब यह हुआ कि यह पका trade है अब आगे जाकर software ने आपको selling में भी holding का support देता है आपको बोलता रहेगा जब तक rally खतम नहीं होती है तब तक आपको बोलता रहेगा कि आप continue रहे यहाँ पर थोड अगे गया अगले दिन आपको फिर से inform किया अगर आप intraday trader है तो यहाँ से exit कर सकते है next day आपको बोलेगा कि क्या करना है तो next day आपको यहाँ पर बोला है कि आप continue रहे market नीचे गिनने वाला है यहाँ पर देखिए जैसे ही open हुआ market ने तुरंद software ने आपको बोला कि आप continue अगर आपकी position continue खड़ी है तो भी आपको continue hold रखना है फिर से आगे गया फिर से software ने बोला कि आप चिंता ना करें market और नीचे गिनने वाला है यह आने से आप continue जो रेली है उसका benefit आपको मिलेगा अगर यह नहीं आता तो आपको गबरावत होने लगती है कि अब क्या होगा market तो बहुत नीचे गिर गया है पर actually market और नीचे गिनने वाली होती है और software आपको continue support देता रहेगा जैसे थोड़ा के गया फिर से आपको बोला कि यह और नीचे गिनने वाला है आप continue रहे और software को लगा कि आपको exit करना चाहिए अब market और नीचे नहीं जा सकता तो आपको य यहां से profit book कर लेना है तो इसी तरह software के अंदर काम करना है अगर software का demo देखना है तो नीचे डिफ्रक्शन बॉक्स में हमारा contact number दिया गया है उसमें आप हमें call कर सकते है WhatsApp कर सकते है और अगर हमारे channel पर बहुत चारे videos है वो भी check कर सकते है channel को subscribe करना ना बुलिए क्योंकि दो से तीन बार और आपको live में support करने की कोशिश करते रहते हैं और साथ में हमारा telegram channel join करना ना भुले नाम है शिवाई ट्रेडिंग तो इसके अंदर हम फ्रीमे calls भी provide करते हैं तो कल फिर से मिलेगे दोस्तों तब तक बने रहे हमारी इस YouTube channel के साथ धन्यवाद दस्तों